Hello and welcome back guys, आपने ट्यून इन किया है स्टूडेंट Updates. गाइस गवर्नमेंट ने यहाँ पर कुछ न्यू गाइडलाइंस जारी कर दी हैं जो कि यहाँ पर school and colleges रीओपन को लेकर हैं। गाइस यहाँ पर कंप्लीट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आपके school और colleges कब से ओपन होंगे, क्या क्या कंडीशंस हैं, किस तरह से आपके ओपन होंगे स्कूल्स और colleges. गाइस ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि लगातार यहाँ पर कैंडिडेट्स वेट कर रहे थे कि जो गवर्नमेंट की तरफ से न्यू गाइडलाइंस आएंगी क्या उनमें स्कूल्स खुलेंगे या फिर नहीं खुलेंगे। तो गाइस कंप्लीट इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर बात करें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को रेड वाले बटन से ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। गाइस आज की इस वीडियो में हम एम रखते हैं थर्टी लाइक्स का और उम्मीद करते हैं कि आप बहुत जल्दी कंप्लीट कर देंगे। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं गाइडलाइंस फॉर re-opening, ठीक है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा गाइडलाइंस दिखाई गई हैं, लेकिन हम स्पेशली यहाँ पर school and colleges को लेकर बात करेंगे कि क्या school और colleges ओपन होंगे और होंगे तो कब से होंगे, क्या स्टूडेंट्स को जाना ज़रूरी रहेगा। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, in area outside the contaminated zones all activities will be permitted except the following, ठीक है, मतलब यहाँ पर जो भी कंटामिनेटेड जोन की अगर बात करें तो कंटामिनेटेड जोन्स में यहाँ पर स्कूल्स ओपन नहीं होंगे, ठीक है। अगर कंटामिनेटेड जोन्स में कोई भी यहाँ पर कैंडिडेट रहता है तो यहाँ पर वहाँ school तो ओपन नहीं होंगे, लेकिन यहाँ पर ये जो बात करेंगे हम ये सिर्फ नॉन कंटामिनेटेड जोन की बात करेंगे कि जहाँ पर जो है नॉन कंटामिनेटेड जोन है, ठीक है। सबसे पहले बात करें हम, गवर्नमेंट ने यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस जारी करके बताया कि state UT government may take a decision in respect of reopening of school and coaching institutions after 15 September 2020 in a graded manner. The, the decision, uh, shall be taken in a consultation with the respective school institution management based on their assessment of the, uh, situation and subject to the following condition, ठीक है। जो भी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी है वहाँ की गवर्नमेंट जो है ओपन या जो school और का-, जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है वो ओपन कर सकती है 15 सितंबर से यहाँ पर, अ, ग्रेडेड मैनर पर, ठीक है, मतलब ग्रेडेड मैनर से ओपन कर सकती है। लेकिन यहाँ पर कुछ इन्होंने बताया कि किस तरह से यहाँ पर ओपन होंगे, ठीक है। Online distance learning shall continue to be preferred mode of teaching and shall be encouraged, जो, जो कि यहाँ पर कुछ समय पहले जो ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं यहाँ पर स्टूडेंट्स की, तो यहाँ पर जो ऑनलाइन क्लासेस हैं या फिर जो डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम्स हैं वो कंटिन्यूसली चलते रहेंगे, वहाँ पर कोई भी रुकावट नहीं होगी, ठीक है। आपकी जो ऑनलाइन स्टडी चल रही है वो चलती रहेगी। Where school are conducting online classes and some students prefer to attend online classes rather than physical attend school, they may be permit to do, ठीक है। यहाँ पर जो कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पर जो, जो कि यहाँ पर अपने school पे नहीं जाना चाहते हैं, जो कि यहाँ पर सिर्फ ऑनलाइन स्टडी करना चाहते हैं, वो यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। उन्हें कोई भी यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि वो school में जाएँ। और जहाँ पर जो आपके school ओपन होंगे वो 15 अक्टूबर 2020 से ओपन होंगे, ठीक है। यहाँ पर जो, अ, ऑनलाइन स्टडी चल रही है वो जो कैंडिडेट्स ऑनलाइन स्टडी करना चाहते हैं, school पर नहीं जाना चाहते हैं फिजिकली, वो यहाँ पर नहीं जा सकते, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। स्टूडेंट्स में attend school institution only with the written consent of parents, ठीक है।
मतलब जो अगर कैंडिडेट school में जाएँगे फिफ्टीन से, ठीक है, फिफ्टीन से पहले तो ओपन नहीं होंगे, जो जाएँगे उनको यहाँ पर रिटर्न पर देना पड़ेगा, ठीक है, रिटर्न पेरेंट्स की तरफ से यहाँ पर उन्हें सिग्नेचर करने पड़ेंगे या फिर कोई कुछ भी ऐसा प्रोसेस रह सकता है जो कि यहाँ पर उनको रिटर्न में देना होगा अपने पेरेंट्स की तरफ से। और यहाँ पर attendance must be enforced and must depend entirely on parent consent, ठीक है। तो यहाँ पर जो अटेंडेंस वो ना, मतलब आपकी अटेंडेंस जो है वो नहीं होगी, ठीक है। और ये डिपेंड करेगा कि जो अगर आपके पेरेंट आपको भेजेंगे तो ठीक है, अगर नहीं भेजेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। और यहाँ पर आपकी जो अटेंडेंस है, ठीक है, अटेंडेंस की बात करें तो यहाँ पर आपकी अटेंडेंस नहीं होगी, ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं होगी अटेंडेंस। और जो स्टेट और यूनियन टेरिटरी आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो भी यूनियन टेरिटरी या स्टेट है उनको यहाँ पर अपने यहाँ पर एस ओ पीज़ बनाने पड़ेंगे, जो कि यहाँ पर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जिनको बोला जाता है, ठीक है, जो कि यहाँ पर जिन भी school में या फिर इंस्टीट्यूट को ओपन करेंगे, कोई भी स्टेट होगी, यूनियन टेरिटरी, अगर वो कोई भी school को ओपन करवाना चाहती है या फिर इंस्टीट्यूशन को ओपन करवाना चाहती है तो यहाँ पर उनके अपने एस ओ पीज़ होंगे हर एक स्टेट के, हर एक ड्यूटी के, ठीक है। School which are allowed to open will have to mandatory follow the S O P to be issued by education department of state duty, ठीक है। और जो भी school या फिर आपके ओपन होंगे उनको यहाँ पर स्टेट और यूनियन टेरिटरीज का जो एस ओ पीज़, जो यहाँ पर उन्होंने एस ओ पीज़ तैयार की होंगी आपकी एजुकेशन डिपार्टमेंट ने, उनको फॉलो करना पड़ेगा school को या फिर जो भी आपका इंस्टीट्यूट है। इसके अलावा बात करें हायर एजुकेशन की, तो यहाँ पर जो हायर एजुकेशन जो कि यहाँ पर मेडिकल स्ट्रीम के कैंडिडेट हैं, चाहे पीएचडी हो या फिर पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट हो साइंस में, जो कि टेक्नोलॉजी स्ट्रीम में हो सकते हैं, उनके यहाँ पर परमिट कर दिया जा सकता है फिफ्टीन सितंबर से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उनको परमिट कर दिया जा सकता है यहाँ पर फिफ्टीन सितंबर से, जो कि यहाँ पर जो कि यहाँ पर लेबोरेटरी के कैंडिडेट्स होंगे जिनके यहाँ पर प्रैक्टिकल्स होते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट हों या फिर पीएचडी के स्टूडेंट्स हों, उनको यहाँ पर अलाउ किया जा सकता है फिफ्टीन सितंबर से। और यहाँ पर अगर बात करें school के स्टूडेंट्स की, तो यहाँ पर school के स्टूडेंट्स के लिए जाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन वो जा सकते हैं फिफ्टीन सितंबर से। उनको यहाँ पर फॉलो करना होगा सारा जो प्रोसेस है, एस ओ पीज़ को फॉलो करना होगा और यहाँ पर उनको रिटर्न में भी देना होगा, ठीक है। अगर वो ऑनलाइन स्टडी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो गाइज़ यही अपडेट था, आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी था। अगर आपको कोई डाउट है आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। ये वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। Thanks for watching.